महा विनाश का काउंटडाउन शुरू इस तारीक को हो जाएगा मानव सब्भेता का अंत एक तरफ तो पूरी दुन्या में कोरोना वाइरस का कह है बर्पा हुआ है पूरी दुन्या में खोफ है दूसरी तरफ अंत्रिक्ष से भी एक ऐसी तबाही आ रही है जिससे मानव सब्भेता का पूरी तरह से अंत हो सकता है पूरी दुन्या पर ये खत्रा मंडराने लगा है बड़े बड़े व्यग्यानिकों की नीद उड़ी हुई है और ये तारीक है 29 अप्रे अंत्रिक्ष से एक ऐस्ट्रोएड यानी चुद्र घ्रह धरती से टकरा सकता है इस ऐस्ट्रोएड की रफ्तार 31,000 किलोमीटर प्रती घंटा बताई जा रही है व्यग्यानिकों की मताबिक ये ऐस्ट्रोएड हिमाले जितना बड़ा बताय जा रहा है नासा ने इस एस्ट्रोएड के धरती के बेहत करीब से गुजणने की पुष्टी की है व्यग्यानिकों को आशंका है कि अगर ये एस्ट्रोएड धरती से टकराया तो महा विनाश होगा हो सकता है कि दुनिया से पूरी मानव सभ्यता का ही अंत हो जाए तो क्या वाकि ये खबर दुनिया के लिए इस वक्त सबसे बड़ी चिंता बन नहीं है क्या वाकि दुनिया बचाने के लिए हमारे पास सिर्फ एक महीने का ही वक्त बचा है तो चली आपको बताते हैं इस खबर की पूरी सच्चाई अर्बो साल पहले महा विनाश हुआ था धर्ती से तबाही मचाने वाला एस्ट्रोइड टकराये था एस्ट्रोइड के टकराने से डाइनसोर यूप का अंत हुआ था और 2020 में ऐसा ही डर ऐसा ही खोग एक बार फिर से पूरी दुनिया पर मंडराने लगा है बड़े बड़े विग्यानिकों की नीद उड़ी है सूपर पावर अमेरिका तक घबराया हुआ है क्योंकि नासा ने भी पुष्टी की है कि आसा ही एक विशाल एस्ट्रोइड एक बार फिर से धर्ती के बेहद करीब से गुजरने वाला है दुनिया बदल देने वाली ये तारीक 39 अपरेल हो सकती है नासा की माने तो फिलहाल चिंता की बात नहीं है लेकिन कई विग्यानिक इसके बाद भी आशंग का जता रही है क्या अगर इसकी टाइमिं में कुछ सेकिंड का भी अंतर हुआ तो ये एस्टरोइड धर्ती से टकरा सकता है और तब बहुत मुम्किन है कि इसके बाद डाइनोसोर की तरह पूरी मानव सब्भेता का अंत हो जाए सबसे पहले आपको इस एस्टरोइड का नाम बताते है इसे 5276 से 1998 में IR2 नाम दिया गया है इसकी रफ्तार 19,000 मील प्रतिघंटा है वज्यानिकों को अंदाजा है कि एस्टरोइड मांट एवरेस जितना विशाल हो सकता है और धर्ती पर टकराया तो तबाही मच सकती है 6.96 करोड साल पहले जिस एस्टरोइड के धर्ती पर टकराने से डाइनसोर खत्म होगे थी उसकी रफ्तार 40,000 मील प्रतिघंटा थी उस वक्त एस्टरोइड की टकर इतनी जबर्दस थी कि इससे धर्ती पर जीवन को तीन बार खत्म किया जा सकता था हलांकि 2020 के इस एस्टरोइड के बारे में कहा जा रहा है कि इसकी रफ्तार डाइनसोर यूग को खत्म करने वाले एस्टरोइड की आधी है लेकिन इसी से आप अंदाजा लगाईए कि दुनिया पर अंतरिक्ष्य आ रहा ये खत्रा कितना बड़ा है और क्यों विज्ञाने इसको लेका जादा चिंतित है इधर कोरोना वाइरस भी पूरी दुनिया में अपने पैर पसा रहा है और दूसरी तरफ इस महा विनाश के काउंटडाउन से दुनिया खोफ में है इस वीडियो को जादा से जादा शेयर कीजे साथ ही आपके अपने चैनल हेडलाइन सिंडिया को सब्सक्राइब कीजे